Hello everyone, देखिए अब next topic करते हैं, हम uniform circular motion, देखो uniform circular motion क्या होता है, कि एक circular path जो follow करे object, कैसे मान लो, यहाँ पर ये object है, ठीक है, ये एक circular path में क्या कर रहा है, move कर रहा है, और किस से कर रहा है, constant speed से move कर रहा है, कैसी speed से, constant speed से अगर object move कर रहा है, ये पूरी जो है, इस तरीके से move कर रहा है, ठीक है, तो ये circular path है, और constant speed से अगर वो move करता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसका, uniform circular motion, नाम से बाच रहा है, uniform मतलब क्या है, constant, constant speed से circular path में जो move करता है, object, उसको क्या बोलते हैं, हम, उसका motion कैसा है, uniform circular motion, यही चीज़ यहाँ लिख रखी है, if an object follows a circular path, at a constant speed, circular path follow करता है, constant speed पे, तो जो motion है object का, then the motion of the object is called, uniform circular motion, कोई दिखता दिसमे, uniform मतलब constant, और circular motion, मतलब बदा चलगे, आपको circular path follow कर रहा है, uniform मतलब constant speed से तो उसे क्या बोल रहे हैं, uniform circular motion, अब इसमें आप example ले सकते हो, clock का, clock में कैसे example ले सकते हो, देखो, यहाँ पर मैंने का object, ऐसे move कर रहा है, अब object तो कैसे भी move कर सकता है, ऐसे भी move कर सकता है, ठीके है न, यह तotion clockwise move करता है, यह फिर anticlockwise move करता है, होना कैसा चाहिए, circular path होना चाहिए, अब हम इसमें example में clock का देते है, clock में आपको पता है, अगर हम यहाँ पर देखें, clock, clock के अंदर आपको पता है, एक तो आपकी चोटी सुई होती है ठीक है एक ये बडी बली होती है ठीक है जो चोटी बली होती है इसको क्या बोलते हैं हम और यो बड़े ब उसने को खलेत खलेम वह ट्रिक घ्र, यह 12 लोक चीश ए तो रितन के सेut क्या बोलते हैं यह 11 पे अगर आपको टाइम देखनाता है तो बता पाऊगे दो बज़ कर 55 मिनट तो यानि कि यह क्या बता रहा है 11 पे सुई है तो मतलब क्या है मिनट बता रही है 55 मिनट क्लियर और यह यहां पर होती है दो यह तीन के ऐसे बीच में और जब यह पूरी 12 पर है 그게ा टिक यह तो है तो सेकिन्न हैंड यहां पर मतलब यह इस सुईाउं की बात कर रहे बात कर रहे हैं हार हैं घंटे फ wanna स्मिए और यह सेंड्री मतलबब सेकेमन्ड यह सेकिन का tip का motion यह tip हो गई इस की टीप का motion देखो आप इस तरीके से circular करेगा कि नहीं करेगा second hand ऐसी चलती है अब आप कहोगे यह तो minute hand भी चलती है our hand भी चलती है ऐसी चलती है ठीक है वह बास सही है हम क्या करें क्लोक की बात करें और क्लोक में सब भी सूमि होती है अगर आप देखना देखना सेकीड हैं कुछ ओध handheld की होती है वॉलिख देखना के सचिछ के рदोटी बार बार देखोगे तो आपके पास क्या टाइम है सेकेंड को देखने का टाइम है तो एक मिनट में क्या करेगी अपना एक राउंड पूरा करेगी तो जो सर्कुलर मोशन है वो हम किसमें ले रहे हैं यहां पर सेकिंड हैंड का देख रहे हैं क्योंकि इसली आपको अडेंटिफाई होगा अब आपको गई नहीं सर यह तो टिक टिक करके चलती है ऐसे टिक टि कीट को देखो लोसकी टिप यह वाली चीज नहींहीं हम कह아रें इसकी टीप को देखो सिर्फ हाँ ठीक है यहां पर स्कारिए बता जा रहा हूं तो इसकी जो यह टिप है इसका मोशन देखो यहां आएगा फिर यहां आएगा इस तरीके से हम बात करें ठीक है तो यह जो मोशन है इस तरीके से हो रहा है इसका ठीक है थोड़ी देर बाद देखा तो यहां है थोड़ी देर बाद देखा तो यहां है कर समझ र पॉइंट पे ट्रेक्शन यह होगी ठीक है यह बात आपको समझ में आ लिए हैं चलो में बात मेरे को आपको यहां पर यहां पर यह समझानी थी कि uniform circular motion क्या होता है उसका example मैंने आपको एक clock का दे दिया ठीक है बात करते हैं जो important है जो आपके exam में भी पुछ जाती है कि why uniform circular motion is called accelerated motion uniform circular motion को accelerated motion क्यों कहते हैं अब आपको कहते होंगे लेकिन यार थोड़ा सा दिमाख लगा लो ना uniform circular motion में मैंने अभी क्या बोला आपको speed क्या है constant स्पीड मतलब constant है तो initial भी जो होगी मालो 25 है मीटर पर सेगिंड और final भी क्या है 25 मीटर पर सेगिंड इसको हम V से लिखते हैं clear तो यानि की acceleration तो क्या होता है हमारा change in velocity और यहां तो हम change in velocity अब उनमे time अगर करते हैं तो यहां पर final minus initial तो final minus initial के हिसाब से तो यहां 25 minus 25 मतलब time चाहे कुछ भी लग रहा है मालो 2 seconds का लग रहा है तो यह तो 0 by 2 आ रहे है यानि की 0 acceleration है तो accelerated motion क्यों कह रहे हैं इसको question समझ में आया पहले तो question ही समझ माना चाहिए answer तो बड़ी बात की बात है समझ रहे हो कि uniform circular motion को हम accelerated motion क्यों कह रहे है बात समझ में आ रही है यह नहीं accelerated motion बोल रहे है और जबकि अभी तो हमने बात करी कि uniform circular motion में speed constant है तो constant speed है तो फिर यह क्या हो रहे है acceleration तो 0 यह accelerated motion बोल रहे है तो अब ध्यान से समझना कहानी को वहाँ गे accelerated motion क्यों कह रहे हैं देखो धियां से, जैसे माँन लो यह eck circular path है, यह object move कर रहा है यह हाँ ठीक है यह हम लिया मैंने यह object है, ठीक है, यह ऐसे move कर रहा है, ठीक, ओर distance कितना है यह माँन लो, इसका r distance है, clear, अब यह object यहां पर इसकी direction यह है जब थोड़े time में देखा यह object यहां पर आ गया तो यहां पर इसकी direction यहां है थोड़े time में क्या कुछ भी time आप अगर consider करोगे कि अभी यहां है फिर यहां होगा यहां direction अलग होगी यहां direction अलब होगी अभी मैंने आपको बताया था direction कैसे देखते हैं टेंजेंट्स डाल देते हैं टेंजेंट्स बता है न circle पे किसी point पे tangent डालना होता है तो इस तरीके से डलता है तो वो उसकी direction भी बताता है clear है अगर यह object ऐसे move कर रहा है मान लीजिए यह इस direction में move कर रहा है तो फी direction में यह वाली बताता जबर depend करता है अगर यह वाली direction है तो यह बना रहा है हमने यहां पर ठीक है तो यहां कहानी क्या है कि यहां पर direction जो है वो change हो रही है हर point पर और अगर हम speed बोलते हैं तो speed में तो कोई direction नहीं होती स्केलर क्वंटिटी बट यहां तो जो ओबचेक्ट की जो direction है वह vy पॉइंड़य है चेंज हो ही है तो यानि की उसकी डारेक्शन चेंज हो रही है अगर हम बोल रहे हैं डारेक्शन चेंज हो ह koleरा कि किसंये आती है वेलॉसिटी में आती है या नहीं आती है बास समय रखो कि it's a vector quantity तो अगर हम कह रहें कि every point direction तो change होई रहे ना circular motion में अगर एक straight line है वहाँ पर speed हम कह रहें कौन से लेकिन जब हम कहते हैं कि direction है तब हम क्या बात करते है कि velocity है क्योंकि velocity के अंदर क्या आती है कहानी direction वाली आती है because it's a vector quantity या तो direction ये होगी या ये होगी या ये होगी कोई भी direction अगर हम बता रहें तो यानि कि वो क्या है velocity है तो यहाँ पर direction क्या हो रही है चेंज हो रही है direction तो ही every point पर और वो क्या हो रही है continuously रही है तो यानि कि अगर direction change हो रही है तो यानि कि मैं बॉल सकता हूँ कि velocity चेंज हो रही है बताओ, है कि नहीं बात और velocity change हो रही है तो मतलब acceleration का formula क्या होता है, change in velocity appointment time, तो velocity तो change हो रही है चाहे उसकी direction में ही change हो रही है समझ रहे हो बात को, अगर हम mathematically देखें तो ओवेस भी बात है कि एक्सेलरेशन नहीं है बर कहानी को सोचो theoretically की practically भी सोचो इस चीज को कि जब हम बात कर रहे है डारेक्शन की तो direction तो चेंज होई रही है continuously और यानि कि उसकी velocity change हो रही है तो velocity change ही क्या होता है हमारा rate of change of velocity ही क्या होता है, acceleration होता है, तो यहांगими आप किसी भी point पर, यहां direction यह होगी, यहां पर यह direction होगी, यहांपर यह direction है, यह यह direction है, every point जो है direction क्या होरी है, चेंज होरी है, इसका मतलब यह क्या है, यहाँ पर velocity change हो रही है यह मतलब है यह बिलकुल मत समझना कि यहाँ इसकी speed से कोई मतलब है या फिर हम कोई magnitude की बात कर रहे है velocity जैसे मान लीजिए इसकी 25 meter per second है तो यह चीज तो क्या है इसकी मान लीजिए constant है यह तो fix हो गया magnitude लेकिन direction तो change हो रही है नa continuously तो theoretically अगर हम देखें कि direction चेंज हो रही है तो यहानि कि direction किसमें अती है velocity में तो यहलाओसीटी चेंज हो रही है अगर हम theoretical बात करें तो और velocity चेंज है तो मतलब क्या है acceleration है इसलिए इसको accelerated motion बोला वैसे कुछ acceleration नहीं है accelerated motion क्या होता है या तो speed कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है यह होता है acceleration या हम velocity की बात करने की कम हो रही है या ज़्यादा हो रही है ज़्यादा हो रही है velocity तो बढ़ रहा है acceleration यानि की positive है घट रही है velocity तो हम कहते है negative acceleration है क्लियर एतनी बात लेकिन यहां पर अब जब हम बात कर रहे हैं कि इसका मेगनिट्यूट तो इसको acculated motion बोला क्योंकि यह directional है हर पॉइंट पर इसकी direction चेंज हो रहे है तो हम बोलेंगे velocity चेंज हो रही है जहां change in velocity आति है कहानी तो क्या है ?इसम़ज में हाई कहानी ? बताओ यही चीज़ों यहाँ लिख रखती है अमने देखो क्या कहता है। The word uniform means speed is constant throughout the motion. Speed constant है throughout the motion. L तो, जब कि the speed does not vary, जब कि speed vary नहीं कर रही है, the particle is accelerated. तब भी particle क्या है? Accelerated है, क्यों? Because the velocity changes. Velocity changes, तब कैसे velocity change हो रही है? As its direction of motion changes. यह क्या लिकावा है मैंने आपर. As its direction of motion changes. Direction of motion क्या हो रहा है? Change हो रहा है. At every point on the circular track. इसलिए हम कहाँ रहे है, velocity change है और इसलिए क्या है वो? Accelerated है. यहाँ पर यह इच बात लिख रखिया है. As the rate of change of velocity. Rate of change of velocity is acceleration. Change in velocity क्या होता है? Acceleration, rate of change मतलब time के साथ. Time हो ही रहा है, विस बाद डिरेक्शनल भी change हो रही है, तो with time हो रही है, clear? As the rate of change of velocity is acceleration, so a uniform circular motion is an accelerated motion. बताओ, समझ में आ गई कहाँ या नहीं, बिल्कुल सिंपल सी थी. तो यह था आपके पाद uniform circular motion and uniform circular motion accelerated क्यों है? यह कहानी थी यहाँ पर, ठीक है? Next वीडियो में हम कुछ definitions करेंगे time period of frequency की, और फिर आगे हमारे पास angular displacement, angular velocity, angular acceleration, centripetal acceleration हो गएरा, यह सारा हमने पढ़ना है अभी. Clear है इतनी बात, बताओ. Okay, thank you.